सुप्रभाद बच्चों, मैं कक्षाशार हिंदी की सिख्षिगा मीना दूबे आज आपके समक्ष एक नए विशे के साथ प्रस्तुत हूँ बच्चों, इससे पहले आपने चित्र लेखन, कहानी लेखन, पत्र लेखन, अनुच्छेद लेखन, आधिकारे किये हैं आज हम करेंगे समवाद लेखन बच्चों, यहाँ चित्र में आप देख सकते हैं, दो लोग बैठे हुए हैं और वे कुछ बातचीत कर रहे हैं इस दूसरे चित्र में आप देखेंगे कि चार लोग बैठे हैं और वे आपस में कुछ बातें कर रहे हैं तो बच्चों ये जो बातें कर रहे हैं, इसे ही समवाद कहते हैं, ऐसे तो बाचीत कहते हैं, लेकिन जब इसको हम लिखते हैं, तो ये समवाद लेखन कहलाता है, समवाद शब्द का अर्थ है, सम जोड वाद, इसका अर्थात समवाद, सम का मतलब होता है बराबर और वाद क का मतलब होता है बात समवाद दो या दो से अधिक विक्तियों की बातचीत को समवाद कहते हैं और इन्हीं समवादों का लिखत रूप समवाद लेखन कहलाता है समवाद लेखन के इक नियम कुछ इस प्रकार हैं समवादों में करम बदता होनी चाहिए समवादों की भाषा घटना परिसिती तथा समय के अनकूल होना चाहिए समवाद लिखते समय विराम चिन्नों का उचित प्रयोग करना चाहिए समवाद छोटे, रोचक और संचिप्त होने चाहिए समवादों में कहीं भी अप्रिय या अभध्र शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए समवाद लिखन का एक उधारन देखिए बच्चों, विशय है यातायात के नियमों के पालन से संबंधित दो मित्रों के बीच आपसी समवाद लिखिए बच्चों यहाँ आप देख सकते हैं दो मित्र आपस में यातायात को लेकर के बातचीत कर रहे हैं एक का नाम है रमेश और दूसरे का नाम है शुरेश रमेश आज कल सड़क पर पैदल चलना मुश्किल हो गया है कोई भी किसी भी तरह से गाड़ी चलाता है शुरेश ठीक कहते हो यातायात के नियमों की ओर कोई ध्यान नहीं देता है रमेश ऐसे लोगों पर तुरंत भारी जुर्माना लगाना चाहिए शुरेश परंतु जुर्माना लगाए कौन इन्हें पकड़े कौन रमेश आज कल तो हर तरफ कैमरे लगे हुए हैं जिसको चाहो जब चाहो पकड़ लो सुरेश सच यही तरीका है यातायात के नियमों का पालन करवाने का रमेश ठीक है मित्र मुझे कुछ जरूरी काम है मैं फिर मिलता हूँ अभ्यास का रहे है तू एक विशाय आपको दिया गया है बच्चो ग्राहक और फल विक्रेता या सबजी विक्रेता के बीच समवाद 6-8 पंक्तियों में लिखना है बच्चो आप अपने माता पिता के साथ कभी ना कभी बार्केट बाजार जाते होंगे वहाँ आपने देखा होगे कि आपके पिता किस तरह से सबजी वाले या फल वाले से बात करते हैं उसी को आपको लिखना है उमीद है आपको या विशाय अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा बच्चो और आप समवाद लेखन में सक्षम होंगे धन्यवाद बच्चो